किसान भाइयों, बीन्स की खेती से संबंधित ए टू जेड जानकारी के लिए हम आप लोगों के बीच एक वीडियो सीरीज लाए हैं। इस वीडियो सीरीज का ये तीसरा पार्ट है, लेकिन इससे पहले यदि आप लोगों ने पहले और दूसरे पार्ट को नहीं देखा है तो सबसे पहले आप वीडियो के पहले और दूसरे पार्ट को देख लें। ये वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ ही आई बटन पर भी आपको इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, अभी तक हमने जो जानकारी दी थी उससे आगे बढ़ते हुए आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बीन्स की खेती से संबंधित आगे की जानकारी देने वाले हैं। महंगी दवाओं का स्प्रे आप तभी करें जब आपका ऐसा लगे कि अब यहाँ पर कंट्रोल नहीं हो सकता है, या बीच में दो सस्ती दवा के बाद आप एक कोई बीच में एक महंगी दवा का स्प्रे कर सकते हैं। तो इससे आपका बजट भी संतुलित रहेगा और पौधों का आपका जो है स्वास्थ्य भी संतुलित रहेगा। किसान भाइयों, इसके साथ हम यहाँ पर और भी कुछ बात करें तो जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें क्योंकि ये ठंड वाली मौसम की फसल है, अक्टूबर या नवंबर में हम लगाते हैं तो दिसंबर महीने में यहाँ पर पाले का डर रहता है। पाले की वजह से बीन्स में काफ़ी नुकसान होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि पाले की वजह से बीन्स नुकसान हो जाएगा तो फिर आपको उसमें जो है फसल को रिकवरी नहीं हो पाएगी। नुकसान तो होता है, लेकिन फिर से जैसे इसमें गर्माहट आती है, नई ब्रांच इसकी निकलनी शुरू हो जाती है। तो आप यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं, ये जो ब्रांच है ये सूख रही है, लेकिन इसका कारण क्या है, इसमें जड़ों के पास ये पूरा आप देख सकते हैं यहाँ पर पाला लग गया है इसकी डंटियों में, ये पूरी डंट सूख गई है। यहाँ पर जड़ों के पास ये पूरा इसमें पूरी ये इस तरीके से सूख गई है और यहाँ पर ये फंगस सफ़ेद सफ़ेद जम गया है, ये पाला इसमें लगा हुआ है। और इसकी ब्रांचों में भी आप देख सकते हैं नीचे जड़ सही है, यहाँ से थोड़ा सा फुटान हो रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या है, इसकी शाखाएँ सूख गई हैं, ये भी पूरा सूख गया है, तो इसमें पाला लगा हुआ है। इसी तरीके से कहीं कहीं पर बीज की भी इसकी शाखाएँ सूख सकती हैं, बीज की कोई शाखाएँ सूख गई, पाला लग गया, तो इसमें हमें पाले से बचाव के लिए कुछ उपाय जो हम कर, कर सकते हैं उसको भी कर सकते हैं। और एक और इसकी समस्या आती है, इसकी बधाई के लिए हमें क्या करना है, सबसे सही सिस्टम जो है इसको जाल वाला सिस्टम है, क्योंकि हमने यहाँ पर देखा है कि यदि हम यहाँ पर अक्टूबर में इसकी बुआई करते हैं तो नवंबर दिसंबर महीने में कभी-कभी पछुआ हवा तेज़ चलती है और इस समय फरवरी महीने में भी पछुआ तेज़ हवा चल रही है। यदि हम इसको एक धागे से ऊपर इसकी बधाई करते हैं और ये पौधे के पास इसकी कई ब्रांचें निकलती हैं, आठ दस ब्रांच निकलती हैं, वो वहाँ से तिरछा होकर मिल जाता तो इसकी शाखाएं टूटती बहुत हैं। या बुश टाइप का बीन्स जो कि छोटे पौधे का बीन्स है, उसकी तुड़ाई के समय हम क्या करते हैं, उसको थोड़ा सा भी झुका देते हैं तो वो टूटने का भी डर रहता है। तो इसीलिए हमें जब बुश टाइप के बीन्स की बुआई करनी चाहिए तो हमें डबल बेड बनाना चाहिए, जैसे कि हमने ये बनाया हुआ है चौड़ा बेड, इसके दोनों किनारों पर बुआई करनी चाहिए और इसकी नाली को हमें थोड़ा चौड़ाई में रखनी चाहिए, करीब की दो से ढाई फीट नाली रहे और बेड पर हम डेढ़ फीट की दूरी पर दो लाइन में बुआई करें तो हम जो ढाई फीट वाली नाली है वहाँ से तुड़ाई करेंगे तो इसके पौधे को डैमेज होने का डर नहीं रहेगा। इसी तरीके से इस वाले की भी हमें जो है यदि हम डबल बेड पर बनाकर करते हैं तो अच्छा रहेगा, बीच में गैप रहेगा, वहाँ से तुड़ाई करेंगे। और यदि हम इस तरीके से क्रॉप नेट लगाते हैं तो यहाँ से ही पौधा इधर उधर हिलेगा नहीं, नीचे से टूटेगा नहीं। तो क्रॉप नेट के बारे में हम आपको दूसरी वीडियो में जानकारी देंगे। यहाँ पर हल्की से लेकर भारी फसल की पूरी जानकारी दी गई है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आई बटन में भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा।
तो यहाँ पर हमने अभी बात की, आपका ये बेल शुरू हो गई है, लंबी हो गई है, नीचे से हवा से टूटने का डर रहता है, पाला लगने का डर रहता है। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो फलियाँ बननी शुरू हो जाती हैं, ये करीब जो है साठ दिन के आसपास से हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है। नीचे की साइड से इसकी फलियाँ शुरुआत में बनने लगती हैं, क्योंकि जैसे पौधा ग्रोथ करते जाता है सबसे नीचे से इसके फल शुरू होते हैं। और अब इसके फल कैसे बनते हैं, इसकी जैसे कि हर एक गांठ जो होती है, जो हमारा बुश टाइप का बीन्स होता है उसमें एक छोटा सा पौधा ऊपर जाता है, एक ब्रांच ऊपर जाती है, उसके बाद उसमें से अनेकों ब्रांचें निकलती हैं और उसी ब्रांच के बीच से ही उसकी फलियां निकलती हैं और उसमें आपका जो है उसमें प्रोडक्शन मिलता है। लेकिन ये वाला जो पौधा है इसमें एक ब्रांच आएगी जड़ के पास से, वहाँ से दूसरी ब्रांच निकलेगी। यदि आप टिप को तोड़ देते तो फिर हर एक गांठ से नई ब्रांच निकलेगी और हर एक गांठ के पास से आपकी एक ये पत्ती निकलती है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पत्ती है, किसी दूसरे पौधे को दिखाते हैं जो थोड़ा बड़ी पत्ती हो गई है। एक देख सकते हैं ये आपकी एक ब्रांच थी, ये वाली ब्रांच, यहाँ से आपका एक ये पत्ती निकली हुई है और इसी पत्ती के साथ फूल लेने के लिए एक ये आया हुआ है, ये डंठी निकली है। अब इसमें आगे फल लगेगा, एक फल ये इधर से बन रहा है, एक इधर से बन रहा है, फिर आगे डंठी जाएगी, फिर इस तरीके से। तो इसकी जो डंठी आगे जाती है, डंठी आगे जाने के बाद उसमें से दोनों साइड में फूल निकलते हैं और उसमें फल लगते हैं। तो इस तरीके से छः से आठ फल एक गांठ पर बनते हैं। और आगे बात करें तो जैसे कि ये डंठी निकल गई, इसमें आगे पर दो फल बने, फिर दो फल बनेंगे, फिर आगे जाकर दो फल बनेगा। इस तरीके से छः बन सकते हैं, आठ बन सकते हैं या चार बन सकते हैं। फिर इसी गांठ के आसपास से आप देख सकते हैं एक ये दूसरी शाखा निकल रही है। ये क्या है? ये एक नई शाखा है। जैसे कि एक शाखा अगर बढ़ गई है, लेकिन आगे यदि टिप खत्म हो जाती तो ये वाली शाखा बढ़ने लगेगी, ये शाखा बढ़ेगी, फिर इसी तरीके से शाखे के बाद अगली जो गांठ आएगी वहाँ से एक पत्ती निकलेगी, इस तरीके से पत्ती वाली डंडी निकलेगी, तीन पत्ती निकलेगी, वहाँ से एक ब्रांच निकलेगी जहाँ से फूल फल बनेंगे, तो वहाँ पर चार छः आठ ऐसे फल बन सकते हैं, फिर एक नई ब्रांच निकलेगी। तो ये वाली हमारी जो ये फसल है, यदि इसमें अच्छा सा हम पोषण देते हैं और फसल में निमेटोड नहीं आता, लंबी अवधि तक फसल लेते हैं, तो हर एक ब्रांच से आगे चलकर इसकी ब्रांचें निकलती रहेंगी, आगे इसके फल आते रहेंगे। तो बहुत अच्छी संख्या में हमें इस टाइप के बीन्स से फल यहाँ पर मिलता है। और अब यहाँ पर हम बात करें, जैसा कि हमने यहाँ पर कीटनाशक का भी बात कर दिया और कुछ पोषण की बात करें जो हम स्प्रे के माध्यम से देते हैं, तो यहाँ पर भी हम अन्य फसलों की तरीके से स्प्रे के माध्यम से टॉनिक दे सकते हैं, जैसे एमिनो एसिड बेस्ड टॉनिक हो गया, ह्यूमिक एसिड बेस्ड और जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग हम तब करते हैं जब हमें इसमें शाखाओं को बढ़ाना है और फलों की संख्या, फलों की लंबाई को बढ़ाना है। तो जो कि क्योंकि ये बेल वाली फसल है, इसमें हमें जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग नहीं करना, नहीं तो इसकी जो बेल की दो गांठों के बीच की दूरी है ये बढ़ जाएगी। इसकी जगह हमें क्या करना है, यहाँ पर रेगुलेटर का प्रयोग करना है। रेगुलेटर का काम क्या होता है, इसमें जो फूल आने का समय है 45 से 50 दिन के आसपास फूल आता है, तो हमें 40 दिन के आसपास यहाँ पर एक रेगुलेटर का प्रयोग करना है, फिर अगले एक महीने के बाद एक रेगुलेटर का प्रयोग करना है।
रेगुलेटर का काम क्या होगा, वो इसके जो ग्रोथ है इसको जो है वो क्या करेगा, जो अनचाही वृद्धि है, मतलब इसकी गांठों के बीच की दूरी बढ़ रही है, पौधों की वृद्धि बहुत ज़्यादा हो रही है, इसको रोकेगा, इसकी जो गांठों के बीच की दूरी को कम करेगा, इसमें फलों और फूलों की संख्या को बढ़ाएगा। तो पौधे की जो जो अनचाही वृद्धि है उसको रोककर इसको फलों और फूलों की संख्या को बढ़ाने के लिए उसको प्रोत्साहित करेगा। इसके लिए आप टाबोली का भी प्रयोग कर सकते हैं। और भी कई ऐसे रेगुलेटर्स आते हैं जो इसमें पौधों के इसमें जो है वृद्धि को रेगुलेट करते हैं। मतलब रेगुलेटर का काम क्या होता है, कहीं पर कोई चीज़ तेज़ी से जा रही है उसको रेगुलेट करके अपने हिसाब से धीमा या तेज़ी से आप उसको कर सकते हैं। तो इसी तरीके से पौधों की ग्रोथ को भी ये रेगुलेट करता है। इसमें दिमाग नहीं होता है इनको, इनके पास कोई इस तरीके से ब्रेन नहीं होता है कि जो इसको कंट्रोल करे कि इसको आप क्या करना आप क्या करना है। जब हमें फल लेना है तो रेगुलेटर का प्रयोग करेंगे हम, फलों की संख्या बढ़ेगी। तो इस तरीके से हमें इसमें आगे मैनेजमेंट करना है। और फल निकलने लगे तो हमें फलियों को आगे तुड़ाई करते जाना है, इसके पौधे का आगे ग्रोथ होता जाएगा। तो टॉनिक का स्प्रे हमने 20-25 दिन पर, जैसे कि रेगुलेटर का स्प्रे कर दिया हमने, तो रेगुलेटर के बाद हमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और इसमें कुछ टॉनिक्स का भी हमें यहाँ पर और एनपीके की कुछ ग्रेड का भी हम यहाँ पर स्प्रे करके इसके पौधे की ग्रोथ को अच्छे से ले सकते हैं। इस तरीके से हम यहाँ पर मार्च अप्रैल महीने तक यहाँ से हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। समय समय पर इसके रेट घटते बढ़ते रहते हैं, जैसे कि दिसंबर से पहले एक बार लगन का सीज़न आता है, उस समय बीन्स मार्केट में काफ़ी कम होती है और बाहर से ही बीन्स आती है, ज़्यादातर हिमाचल प्रदेश से आती है। तो उस समय मार्केट में ओपन में यदि हम लगन के सीज़न में बीन्स निकालते हैं तो सत्तर अस्सी रुपये के जी का रेट हमें मिलने की उम्मीद रहती है। और कुछ आड़ती है जो कि लगन में जो मतलब कि जो शादियों के मौसम में जो लोग खरीदारी करने आते हैं उनको तो डेढ़ सौ रुपये से भी ऊंचाई के दाम पे आप इनको वो थोक रेट में बेच देते हैं। और फुटकर में तो इसका रेट उस समय सौ रुपये से ऊपर रहता ही है। और आगे बात करें, इसका रेट एक बार दिसंबर में डाउन होता है थोड़ा, और इसके बाद जो फिर से लगन का समय ये फरवरी में आता है, फिर इसका रेट उठता है और करीब जो है चालीस से पचास रुपये के आसपास रेट रहता है। फिर मार्च और अप्रैल महीने में इसका रेट थोड़ा डाउन होता है, लेकिन मिनिमम जो रेट है ये तीस रुपये पच्चीस रुपये के जी हमारे यहाँ के हिसाब से जाता है। अलग अलग क्षेत्रों में इसका रेट अलग अलग हो सकता है, लेकिन फिर भी यदि हम इसके औसत रेट की बात करें, यदि हमें यहाँ पर मिनिमम पच्चीस रुपये के जी का ही औसत रेट मिल रहा है तो भी ये हमारे लिए काफ़ी अच्छा होगा। यहाँ पर प्रोडक्शन की बात करें तो जो कंपनी का कहना होता है प्रति एकड़ के हिसाब से, जो कि हमारा बुश टाइप का बीन्स होता है, छोटे पौधे का बीन्स होता है, ये साठ से अस्सी केजी के आसपास का प्रोडक्शन यहाँ पर निकल कर आता है। और जो हमारा पोल टाइप का बीन्स है, यहाँ पर 140 से 160 क्विंटल के आसपास का प्रोडक्शन प्रति एकड़ के हिसाब से निकल कर आता है। लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो ये हमारा पोल टाइप का जो बीन्स है, इसका जो प्रोडक्शन है ये हम प्रति एकड़ के हिसाब से 100 से 120 क्विंटल के आसपास मानकर चल सकते हैं। लेकिन अच्छा यदि हमारा मैनेजमेंट रहा और हमने पूरी लंबी अवधि तक फसल ली तो 150 क्विंटल का को भी ऊपर हम क्रॉस कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि इतना नहीं हो सकता, 150-160 क्विंटल भी ले सकते हैं। लेकिन उसके लिए हमें क्या करना होगा, अक्टूबर महीने के पहले सप्ताह में हम बुआई करें और उसको हम आगे ले जाकर मार्च अप्रैल महीने तक उसको चलाएं, ताकि कई शिफ्ट में इसकी हार्वेस्टिंग होगी तो हमें इतना प्रोडक्शन हो सकता है। फिर भी यदि हम औसत की बात करें तो 100 से 110 क्विंटल के आसपास का यदि हम पोल बीन्स से प्रोडक्शन ले लेते हैं और बुश बीन्स की बात करें तो वहाँ से करीब 50 से 60 क्विंटल के आसपास का प्रोडक्शन प्रति एकड़ के हिसाब से आप जो है उसमें ले सकते हैं। और लंबी अवधि की फसल को उसको भी आप चलाते हैं तो उसमें भी आप 80 क्विंटल के आसपास जा सकते हैं। यहाँ पर पोल टाइप के बीन्स में कुछ अलग खर्चा होता है झालर देने का, पोल का और इन सब का, लेकिन बुश टाइप के बीन्स में ऐसा कुछ खर्चा नहीं होता है। तो यहाँ पर आप पोल टाइप के बीन्स से प्रॉफिट की बात करें तो आप करीब दो लाख साठ हज़ार से ऊपर के आसपास आप यहाँ से बीन्स की बिक्री कर सकते हैं। और जो बुश टाइप का बीन्स है आप वहाँ से करीब एक लाख पचास हज़ार के आसपास प्रति एकड़ से आप वहाँ से बीन्स की बिक्री कर सकते हैं। तो ये तो हमारा मिनिमम रेट हमने जो करीब जो है पच्चीस रुपये का रेट मानकर चला हुआ है, आप उसके हिसाब से यहाँ पर हमने निकाला हुआ है। यदि आप सब स्ट्रेटजी लगाते हैं, आप सही समय पर बीन्स को निकालते हैं और अच्छे से आप उसकी मार्केटिंग करके बेच सकते हैं तो आपको और अधिक प्रॉफिट हो सकता है। तो किसान भाइयों, यहाँ पर हमने आपको प्रोडक्शन बताया, औसत रेट बताया, बाकी बहुत ज़्यादा हम यहाँ पर नहीं बताने वाले हैं कि कैसा क्या होगा, आप अपने हिसाब से इसका अनुमान लगा सकते हैं। लेकिन पोल बीन्स से प्रति एकड़ दो लाख का नेट प्रॉफिट आप मानकर चल सकते हैं और बुश टाइप के जो बीन्स हैं उससे आप एक लाख सवा लाख का आप मानकर चल सकते हैं। इस तरीके से इस वीडियो में हमने आप लोगों को पूरी जानकारी देने का प्रयास किया है। फिर भी यदि कोई क्वेश्चन आप लोगों का रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आगे आने वाली वीडियो में हम आप लोगों को पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। और हमारा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और पास में लगी बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।